बस्तर जिले के धर्बा ब्लॉक अंतरगर्च चुडपाल ग्राम के प्राइमरी विद्याले में तेड़ सो बच्चे सिक्षा ग्रहन करते हैं, जिसमें लगभक सत्तर बालिकाएं बाकी बालक हैं। निंदा की बात तो ये है कि यहाँ विद्यारती तो हैं, लेकिन सिक्षा देने के लिए कोई सिक्षक नहीं है। तीचर लोग कब से नहीं आ रहे हैं। हिंडिन हिंडिन से कोई नहीं आ रहे हैं। फिर तो कुन पढ़ाता है यहां। हम खड़ें बस्तर जिला के दर्भा बलाक में। यहां बता दू दर्भा बलाक का ये चिडपाल ग्राम पंचयत है। और हमारे पीछे आप देख रहे हैं ये जो विध्याले है ये चिडपाल का ही विध्याले है। इसमें पाँचवी तक बच्चे जो है पढ़ते हैं और एक बड़ी चीज जो हमें देखने को मिली अभी लगबग 11 बजने वाले हैं लेकिन किसी भी सिच्चक का यहां उपस्तित ही नहीं दर्ज हुआ है। जिहां बता दू पांचवी तक चलने वाले इस स्कूल में अभी भी कोई सिच्चक नहीं पहुँचे हैं। अगर करमचाईओं की बात करें तो यहां पास में एक आस्रम लगा हुआ है और इस आस्रम के जो इस आस्रम में खाना बनाते हैं वह हमारे साथ हैं। क्या समय हो रहा है। कि कि कोई सिच्चक कभी नहीं आये। क्यों नहीं आये। एक बड़ी बार देश और विदेश करोना महमारी से जब जूज रहेते तो यही बच्चे अपने घर में बैठे तो जब करोना महमारी का असर कम हुआ तो इन बच्चों में भी और माता पिदा में भी एक खुसी हुई कि अब हमारे बच्चे स्कूल में जा करके सिच्चा को हासिल कर सकेंगे ऐसे इस्तिती में इन बच्चों का भविस अंदकार में बिल्कुल डूपता हुआ नजरा रहा है क्योंकि यह समय था इने सिच्चा प्राप करने का गुरुजी कब से नहीं आते थे तो आज बुद्धो आ रहा है अभी तक गुरुजी नहीं करमचारियों के नाम पर इस स्कूल में किसी का भी आगमन नहीं हो राय कि हासे में सवाल ये उठता है कि आखिर, ये बच्चे भी i-स school में सुरचित कैसे हैं मैं अरजुन पांडे सादना नीज झाल